डियर स्टूडेंट्स, चलिए हम लोग चलते हैं Class 10th के, टेंथ क्लास के हम लोग Science सब्जेक्ट को पढ़ते हैं। और Science में जैसा कि आपको पता है हम लोग प्रकाश के परावर्तन तथा अपवर्तन पढ़ रहे थे। अब प्रकाश के परावर्तन तथा अपवर्तन में हम लोग लेंस के बारे में डिस्कस किए थे। अच्छा, लेंस के बारे में हम लोग ये भी पढ़े थे कितने तरह का लेंस होते हैं। तो दो तरह का लेंस होते हैं, एक का नाम उत्तल होता है, एक का नाम अवतल होता है। ठीक है, उतना चीज़ पढ़ने के बाद हम लोग उत्तल लेंस, लेंस से के द्वारा बना हुआ प्रतिबिंब के बारे में पढ़ रहे थे। और जैसा कि आपको याद होगा कि हम लोग एक टेबल भी उत्तल लेंस में बनाए हुए थे कि किसी भी वस्तु को कहाँ पे रखने पे उसका प्रतिबिंब कहाँ बनता है। चलिए आइए आगे हम लोग डिस्कस करते हैं। तो सबसे पहले टॉपिक लेंगे। टॉपिक का नाम क्या होगा जरा ध्यान से देखिएगा। उत्तल लेंस द्वारा, उत्तल लेंस द्वारा बना प्रतिबिंब, प्रतिबिंब का आरेख। आरेख का मतलब क्या होता है? डायग्राम। आरेख का मतलब डायग्राम। डायग्राम हम लोग खींचेंगे किसके द्वारा? उत्तल लेंस द्वारा बना प्रतिबिंब का डायग्राम खींचेंगे। अब इसमें हम लोग डायग्राम खींचने के लिए सबसे पहले पहला नंबर से आपको जैसा कि याद होगा कि टोटल उत्तल लेंस में छह केस होते हैं। कब? जब वस्तु को हम लोग कहाँ रखते हैं तो प्रतिबिंब कहाँ बनता है। तो इस तरीके से टोटल छः हम लोग किए हुए थे। अब उसी छः का हम लोग आरेख बनाएंगे। यहाँ पे आरेख का मतलब तो समझ ही रहे हैं, आरेख का मतलब डायग्राम कि अगर, तो याद है ना, हम लोग सबसे पहले पहला से स्टार्ट करते हैं। और ये जो आरेख है आप इसको बिल्कुल क्लियर कट सबके बारे में आरेख बनाइएगा पेंसिल से, ठीक है, एकदम क्लियर फिगर। हम तो आपको पेन से बता रहे हैं, पेंसिल से आपको दिखेगा नहीं, तो इसकी वजह से सबसे पहले पहला में हम लोग सीखे थे कि जब वस्तु कहाँ होगा, अनंत पे। तो पहला का नाम लिखे जब वस्तु, वस्तु को ही हम लोग बिंब भी बोलते हैं। जब वस्तु या बिंब कहाँ हो, अनंत पर हो, अनंत पर हो, ठीक है। जब वस्तु या बिंब अनंत पर हो तब हम लोग काम कैसे करते हैं, तो आप चीज़ों को सीखिए। सबसे पहला हम लोग को किस लेंस में चलना है, उत्तल लेंस में चलना है। तो उत्तल लेंस में चलना है तो आप उत्तल लेंस का फिगर बनाइए। तो उत्तल लेंस का फिगर ऐसे होता है, ठीक है। अब ये तो उत्तल लेंस हो गया। अब उत्तल लेंस में क्या-क्या चीज़ होता है, तो उत्तल लेंस के बीच वाला पॉइंट को ओ कहते हैं, तो ओ कह दिए। अब इंच की सहायता से आपको बिल्कुल सीधा लाइन खींचना है और इसी सीधा लाइन को हम लोग क्या बोलते हैं, इसको बोलते हैं मुख्य अक्ष।
ठीक है। तो ये बार बार आपको दिखाना नहीं है कि मुख्य अक्ष है, आप एक बार दिखा दीजिए तो फिर समझ जाइएगा कि ये लेंस का मुख्य अक्ष है। अब जानते हैं कि लेंस के एक तरफ सी वन होता है और एक तरफ एफ वन होता है, यानी कि यहाँ पे लगभग अपने से एज्यूम करके अपने हिसाब से कहीं सी वन नाम दे दीजिए, कहीं इसके बीच में एफ वन नाम दे दीजिए। उसी तरीके से यहाँ हो जाएगा एफ टू और उसके बाद हो जाएगा लगभग में सी टू, ठीक है। ये अपने हिसाब से दे देना होता है, ठीक है। अच्छा, अब क्या बोल रहे हैं कि अब तो कुछ नहीं होता है। अच्छा, लेंस का नाम देना है तो आप दे दीजिए कि एम और एन क्या है, लेंस है, लेंस का नाम है एम एन। और आपको जो है इतना काम हर फिगर में करना है, क्योंकि एक उत्तल लेंस बनाना है और उसके बीच से एक मुख्य अक्ष क्रॉस करना है जो ओ से पास करता है। और इस ओ के को हम लोग क्या बोलते हैं पता है ना, लेंस के बीच वाले को ओ बोलते हैं, जबकि अगर दर्पण रहता तो उसको हम लोग पी बोलते हैं, यानी कि ध्रुव बोलते हैं उसको, लेकिन यहाँ ओ है और ओ को बोलते हैं हम लोग प्रकाशिक केंद्र। इसको क्या बोलते हैं, प्रकाशिक केंद्र बोलते हैं, ठीक है। तो ये हो गया प्रकाशिक केंद्र। जैसा कि आप देख पा रहे होंगे ये सी वन है, एफ वन है, सी टू है, एफ टू है। अब हमको यहाँ पे यानी कि इतना चीज़ देखिए, ये सब सारा जो है ना ये चीज़ कॉमन पॉइंट है और इतना चीज़ हम लोगों को हर फिगर में करना होगा, चाहे वस्तु अनंत पे रहे, चाहे सी वन पे रहे, चाहे सी वन एफ वन के बीच में रहे, चाहे एफ वन ओ के बीच में रहे, कहीं पे भी वस्तु रखना होगा, हम लोगों को इतना काम जरूर करना होगा, ठीक है। अब चलिए आते हैं कि पहला क्या बोल रहे हैं, जब वस्तु कहाँ हो, अनंत पे हो, तो अनंत कहाँ होता है, तो ये वाला, ये वाला पार्ट इधर अनंत है, समझ में आ रहा है, तो इधर वाला पार्ट अनंत है। और जब अनंत से किसी भी रेखा को लेंस पे गुजारते हैं, जैसे मान लिया कि ये सब लाइंस है, आप चाह चाहेंगे तो इसको अलग पेन से, यानी कि ब्लैक पेन से या फिर अलग कलर के पेन से इसको आप डिनोट्स कर सकते हैं कि ये जो लाइन है ये प्रकाश किरण है जो कहाँ से आ रहा है, तो ये सब जो है अनंत से आ रहा है। ये कहाँ से आ रहा है, अनंत से आ रहा है। ये सभी किरणें अनंत से आ रही है और अनंत से आने के बाद चूंकि प्रकाशिक केंद्र ये बीच वाला पॉइंट है, बीच के पॉइंट से गुजरना पड़ेगा, तो हम लोग जानते हैं ना कि अगर मुख्य अक्ष के समानांतर अगर कोई किरणें आती है तो कहाँ से गुजरती है, फोकस से गुजरती है। तो ये भी चाहेगा कि हम भी फोकस से होकर गुजरें। आप जरा अच्छा से बनाइएगा, यानी कि इधर उधर नहीं होना चाहिए, इंच की सहायता से मिलाइएगा, यहाँ पे और यहाँ पे मिलाइएगा, तो यहाँ पे ये हो गया, यहाँ पे ये हो गया ना, ऐसे करके, तो ये ऐसे चला जाएगा, यहाँ से ये मुड़ेगा ऐसे चला जाएगा, और ये यहाँ से ऐसे चला जाएगा। तो यहाँ से ये पता चल रहा है कि इधर से आने वाली ये किरण को दिखा देंगे एरो से कि ये इधर से इधर आ रहा था, इस पे नहीं दिखाएंगे क्योंकि ये मुख्य अक्ष है। ये वाला किरण को हम लोग डाल रहे थे तो यहाँ के बाद इधर मुड़ गया। तो यहाँ से यही पता चल रहा है कि अगर अनंत से कोई किरणें आती है, कोई भी किरणें अगर अनंत से आती है तो लेंस से गुजरने के बाद, और कौन सा लेंस, तो यहाँ पे उत्तल लेंस। ऐसे तो हम आप लिख भी सकते हैं, नहीं तो हम ऊपर में दे ही दिए हैं, टॉपिक है मेरा उत्तल लेंस द्वारा बना प्रतिबिंब का आरेख। तो इसमें हम लोगों को क्या-क्या बात पता चला, जरा अब हम लोग लिखते हैं। चूंकि सबसे पहला ध्यान दीजिए कि जो हम लोगों को कट रहा है सब बिंदु लेंस से उस पार जाने के बाद कहाँ पे कट रहा है, तो फोकस पे कट रहा है, एफ टू पे कट रहा है, इसीलिए प्रतिबिंब कहाँ बनेगा, तो यहाँ पे पहला पॉइंट में लिखेंगे प्रतिबिंब एफ टू पर बनेगा। ठीक है, यहाँ से एक पॉइंट तो पता चला। अच्छा, अब आप देखिए तो यहाँ पे एक बिंदु के समान ना कट रहा है, तो यहाँ यानी कि जो प्रतिबिंब का साइज होगा वो देख पा रहे होंगे एकदम यहाँ पे एक पॉइंट पे कटेगा तो बिंदु एकदम प्रतिबिंब का साइज एकदम बिंदु जैसा बनेगा। तो यहाँ पे लिखेंगे अत्यंत छोटा, अत्यंत छोटा या बिंदु साइज का प्रतिबिंब बनेगा। समझ पा रहे हैं ना, ये एकदम छोटा सा बनेगा। अच्छा, आप तो देख पा रहे होंगे कि हम लोगों का वस्तु लेंस के इस साइड है और प्रतिबिंब लेंस के दूसरे साइड बन रहा है। तो जब दूसरे साइड बनता है तो हमेशा उसका प्रकृति क्या होता है, तो वास्तविक, और वास्तविक हो जाएगा तो हम लोग उसके साथ उल्टा भी लगा देते हैं। समझ पा रहे हैं ना आप चीज़ों को, यानी कि आपको वास्तविक और आभासी का हम पहचान करने के लिए नियम बताते हैं कि जिधर वस्तु रहेगा उसका प्रतिबिंब अगर दूसरे साइड बनेगा तब आप बोल दीजिए वास्तविक, ठीक है, और वास्तविक बोलिए तो उल्टा बोलना पड़ेगा, और जब आभासी हो जाएगा तो वो काल, आभासी होगा तो सीधा हो जाएगा। और आभासी कब होगा, जब वस्तु के साइड के तरफ, जैसे मान लिया कि वस्तु तो इधर ना है, इधर से किरण जा रहा था, इधर प्रतिबिंब बन जाता, तब हम लोग इसको आभासी बोलते हैं, ठीक है। चलिए, तो अभी हम लोग पहला चीज़ को डिस्कस किए, अब आइए हम लोग सेकेंड को डिस्कस करते हैं कि सेकेंड क्या था।
चलिए तो सेकेंड वाला है, सेकेंड में हम लोग क्या सीखें कि जब वस्तु कहाँ हो, तो जब वस्तु अनंत और टू एफ वन के बीच हो। तो आप लिख लीजिए यहाँ पे, जब वस्तु कहाँ कहाँ हो, अनंत और सी वन, सी वन को ही हम लोग बोलते हैं टू एफ वन ना, जब वस्तु अनंत और सी वन के बीच हो, जब वस्तु अनंत और सी वन को, तो हम इतना हम बार बार बता रहे हैं कि आपको कहीं भी वस्तु रहेगा, आपको ये वाला काम तो करना ही करना है। एक उत्तल लेंस बनाना है, उसके बीच से एक लाइन क्रॉस करना है। ध्यान रहे बीच से, मेरा थोड़ा सा इधर उधर हो जा रहा है तो आप इसको नेगलेक्ट करके चलिएगा। बीचों बीच होना चाहिए, जिसको प्रकाशिक केंद्र बोलते हैं। एक तरफ आप सी वन लिखिए, फिर यहाँ पे एफ टू एफ वन लिखिए, फिर यहाँ एफ टू लिखिए, ठीक है, यहाँ पे फिर आप सी टू लिखिए, ठीक है। इतना काम आपको हर आरेख में करना होगा, ठीक है। अब सवाल क्या बोल रहा है कि अनंत और सी वन के बीच वस्तु रखना है, तो आप इसको और बढ़ा लीजिए, अनंत और सी के बीच वस्तु रखना है, तो हम ये वस्तु रख दिए, इसका नाम भी रख देंगे ए बी, ठीक है, अपने हिसाब से। अनंत इधर हो गया और सी वन यहाँ है, तो अनंत और सी वन के बीच में वस्तु रखे हैं। तो जब इससे एक रे अगर निकलेगा, देखिए ए बी मेरा एक वस्तु है, और जब इस वस्तु से अगर हम लोगों का अगर कोई किरण निकलेगा, अगर मान लिया कि एक किरण बिल्कुल समानांतर निकले, देखिए आपको प्रैक्टिस तो करना पड़ेगा क्योंकि ये चीज़ें प्रैक्टिस से ही आती है कि अगर मान लिया कि वस्तु अनंत और सी वन के बीच है तो कहाँ डायग्राम बनेगा, कैसे बनेगा, आपको फिगर प्रैक्टिस करना होगा। तो देखिए ए बी एक वस्तु है, इससे अगर समानांतर अगर कोई किरणें जाएगी, समानांतर किरणें जाएगी तो किससे होकर लौटेगी, तो फोकस से होकर लौटेगी, यानी कि फोकस से होकर गुजरेगी ऐसे, ठीक है। तो यहाँ से ऐसे गुजरी। अच्छा, फिर अगर हम लोग जानते हैं इससे अगर बात करें तो ए बी से एक किरण निकला। अच्छा, एक और अगर ए बी से किरण निकालेंगे, इट मीन्स प्रकाशिक केंद्र से होते हुए, देखिए यानी कि हम एक और किरण गुजार रहे हैं यहाँ से प्रकाशिक केंद्र से होते हुए। एक तो प्रकाशिक केंद्र का एक रूल नियम याद याद कर लीजिएगा कि जैसे अभी कैसे याद कर लिए कि समानांतर किरणें जब आती है तो लेंस से उधर कहाँ से होकर निकलती है, फोकस से। जब अगर वो प्रकाशिक केंद्र से होकर कोई किरण निकलेगी ना तो सीधा निकल जाएगी, प्रकाशिक केंद्र से रिलैक्स नहीं होती है। अब देखिए, यानी कि हम ये बताना चाह रहे हैं कि जब प्रकाशिक केंद्र से कोई अगर किरण गुजरेगी ना तो वो इधर उधर नहीं, वो अपने सीधे रास्ते से ही निकल जाती है, ठीक है। जैसे वो डाइवर्ट नहीं होती है, इधर उधर मुड़ती उड़ती नहीं है।
वो अपने सीधे रास्ते से निकल जाती है। अब ये एगो ये वाला लाइन लेंस के बाद ये वो ई लाइन आया है, वो ई लाइन आया है, तो दोनों इस बिंदु पे टकराया है। अब इस बिंदु पे टकराया तो यही ना मेरा इमेज बनाया, यानी कि प्रतिबिंब ये बना, और प्रतिबिंब का नाम रख दीजिए ए डैश बी डैश, ठीक है। आप ये वाला को देखकर बताइए कि जो प्रतिबिंब बना है वो वस्तु से छोटा दिख रहा है कि बड़ा दिख रहा है? तो आपको ये वस्तु से छोटा दिख रहा है। इसका मतलब ये हुआ कि इसमें जो प्रतिबिंब बनेगा तो कौन-कौन सा पॉइंट लिखेंगे, प्रतिबिंब छोटा बनेगा, प्रतिबिंब छोटा बनेगा। अच्छा, दूसरी बात कि प्रतिबिंब कहाँ बन रहा है, तो C2 और F2 के बीच में, C2 और F2 के बीच में। तो यहाँ पे लिखेंगे प्रतिबिंब, प्रतिबिंब C2 तथा C2 तथा F2 के बीच बनेगा, ठीक है। और अगर आपको ये चीज़ याद है ना तो आपको खुद ऑलरेडी उसके बीच में ही फिगर कटवाना होगा, बनवाना होगा कि अगर मान लिया अनंत और C1 के बीच रहता है तो C2 और F2 के बीच में बनता है, तो C2 और F2 के बीच में बना दिए। अच्छा, अब आप, आप ये देखिए कि लेंस के उधर दूसरे साइड प्रतिबिंब बन रहा है कि उसी साइड बन रहा है जिधर वस्तु रखे हैं, तो दूसरे साइड बन रहा है तो दूसरे साइड बनता है, तो ये हो जाता है वास्तविक, और वास्तविक बनेगा तो लिख देंगे उल्टा, ठीक है। तो ये हम लोगों को दूसरा फिगर हुआ। चलिए आइए चलते हैं अब हम लोग तीसरे फिगर की ओर। तो तीसरा नंबर देंगे। तीसरा नंबर कौन सा पॉइंट था, जब C1 पर रखेंगे तो C1 पर रखेंगे तो हम लोगों का इमेज कैसा बनेगा और फिर हम लोग उसको कैसे देखेंगे। तो यहाँ लिखेंगे जब वस्तु C1, और C1 का ही नाम होता है टू एफ वन पर हो, जब वस्तु या बिंब कहाँ हो, C1, या फिर बोल सकते हैं टू एफ वन पर हो, तब हम लोग कैसे काम करेंगे। सबसे पहला बात जो कॉमन है उसको फटाफट बनाइए, एक लाइन गुजारिए, यहाँ पे ओ दीजिए, यहाँ पर अपने नाम से अपने, अपने अनुसार इसको C1 दीजिए, इसको F1 दीजिए, इसको F2 दीजिए, इसको C2 दीजिए, ठीक है। इतना काम करने के बाद अब आपको वस्तु रखना कहाँ है, तो अब वस्तु आपको C1 पर रखना है, तो C1 पर आप दे दीजिए ए बी, यहाँ पे नाम दे दीजिए, इसका वस्तु का नाम क्या है, ए बी, ठीक है। हम C1 पर वस्तु रख दिए, तो इससे जब एगो समानांतर किरणें अगर आएगी तो लेंस से पड़ने के बाद यहाँ से एक किरण निकलेगी तो फोकस से होकर गुजरेगी, फोकस से होकर गुजरेगी, और एक ठो आपको ऐसा लाइन गुजारना है कि C2 पर ही बनना। देखिए हम लोगों को कुछ काम ना है, ज़बरदस्ती करवाना पड़ता है कि जैसे C1 पर वस्तु रह, रहे, रहेगा तो उसका प्रतिबिंब कहाँ बनता है, C2 पर बनता है। तो C2 पर तभी ना बनेगा जब यहाँ पे कटेगा। क्या कहते हैं, यहाँ पे कटेगा तभी ना C2 पर बनेगा इमेज। इसलिए आप ऐसा इसको मिलाइएगा ओ से पास करते हुए। देखिए हम क्या किए, दोनों बात को सही कर लिए। एक ओ से जब पास करता है लाइन तो सीधा निकल जाता है, सीधा निकल गया, और इससे दो गो किरण निकला, एगो फोकस से F2 से गुजरा, एगो ओ से जब गुजरता है रेखा तो सीधा निकल जाता है, सीधा निकल गया। लेकिन ऐसा जगह पे इसको कट करवाना था ताकि यहाँ पे C2 पे ही इमेज बनाए, क्योंकि हम लोग जो है याद किए हैं, क्या याद किए हैं भाई, कि अगर C1 पर वस्तु रहता है तो उसका प्रतिबिंब C2 पे बनता है। तो C2 पर कब बनेगा, जब लेंस के बाद वाला जो लाइन रेखा अगर दोनों कटेगा वही ना प्रतिबिंब बनेगा। जैसे यहाँ ये वाला कटा था तो यहाँ प्रतिबिंब बन गया। तो आपको अकॉर्डिंग टू सिचुएशन आपको उस तरीके से कटवाना भी होगा कि वहीं हम लोगों का इमेज बने। तो यहाँ पे इमेज बन गया। अब जरा इसमें कौन कौन से पॉइंट लिखेंगे, यही पॉइंट लिखेंगे कि प्रतिबिंब आखिर कैसा बनेगा। तो जब C1 पे रखते हैं और C2 पे रखते हैं तो यहाँ पे भले थोड़ा सा ये वाला लग रहा होगा देखने में कि सर बड़ा लग रहा है, लेकिन आप जब बनाइएगा पेंसिल की सहायता से तो आप बिल्कुल वैसा ही बनाइएगा जैसा देखने में लगे कि नहीं भाई ये और ये इमेज बराबर है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या बनता है, तो प्रतिबिंब का साइज बराबर होता है, प्रतिबिंब बराबर होते हैं, बराबर होते हैं वस्तु के, ठीक है, प्रतिबिंब बिल्कुल बराबर बनता है। और दूसरा बात कि एक और चीज कि आखिर प्रतिबिंब बन कहाँ रहा है, तो ये वाला पॉइंट C2 था ना, तो प्रतिबिंब C2 पर बनेगा, प्रतिबिंब C2 पर बनेगा, ठीक है। और एक लास्ट पॉइंट ये कि आखिर वास्तविक होगा कि आभासी होगा, तो लेंस के दूसरे साइड है, तो जब लेंस के दूसरे साइड रहता है तो क्या बनता है वो वास्तविक, ठीक है। और जब वास्तविक लिख दिए तो अब लिखना होगा उल्टा, क्योंकि वास्तविक के साथ क्या होता है, उल्टा होता है। तो तीन क्वेश्चन को हम लोग डिस्कस किए, तीन केस को। अब चलिए आइए आते हैं नंबर फोर करते हैं, नंबर फोर। और नंबर फोर जैसा कि आपको पता होगा कि नंबर फोर में हम लोग कहाँ रखते हैं, F1 तथा C1 के बीच, या फिर C1 तथा F1 के बीच, जो भी बोल लीजिए। तो अब हम लिखेंगे जब वस्तु C1 तथा F1 के बीच हो, सी वन या एफ वन बोलिए, चाहे एफ वन चाहे सी वन बोलिए, दोनों के बीच में का तो बीच में हुआ ना। चलिए, तो कुछ भी होगा हम लोगों को तो इतना काम करना होगा। एक उत्तल लेंस बीच में से पास किया और जरा बड़ा बनाते हैं, ये वाला पॉइंट ओ हो गया, यहाँ वाला पॉइंट सी वन हो गया, यहाँ वाला पॉइंट एफ वन हो गया, यहाँ हो गया एफ टू और यहाँ हो गया सी टू। ठीक है, इस बार हम लोग वस्तु को कहाँ रख रहे हैं, ध्यान से देखिए, तो सी वन तथा एफ वन के बीच, तो हम सी वन तथा एफ वन के बीच में कहीं भी आप यहाँ भी रख दीजिएगा, कोई ऐसा नहीं है कि बीचों बीच होना चाहिए, एक कभी भी गलत फहमी न करें। हाँ, सी वन तथा एफ वन का बीच का मतलब ये हुआ कि सी वन यहाँ है, एफ वन यहाँ है, तो मेरा कलम यहाँ है, तो ये भी तो बीच में ना हुआ, ये भी तो बीच में ना हुआ। तो आप कहीं भी वस्तु को बनाइए, बस इसके बीच में रहना चाहिए। आप ऐसा गलती नहीं करें कि हमेशा बीचों बीच ही हुआ, इसका मान ऐसा नहीं, क्योंकि बीचों बीच का मान ये हुआ कि बिल्कुल मिडिल में होना चाहिए, और के बीच में का मतलब ये हुआ कि आप कहीं भी इसको रख सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो हम सी वन और ए सी वन एफ वन के बीच में एक ए बी वस्तु को रख दिए हैं। ठीक है, जैसा कि जानते हैं अगर यहाँ पे एक ए बी वस्तु को रखेंगे तो हम लोगों को क्या, कहाँ से कैसे बनेगा जरा देखते हैं। तो इसमें सबसे पहला बात याद होना चाहिए आपको कि अगर सी वन एफ वन के बीच रखते हैं तो वो सी टू और अनंत के बीच बनता है, है कि नहीं? वो कहाँ बनता है? सी टू और अनंत के बीच बनता है। तो जब सी टू और अनंत के बीच बनता है तो आपको ऐसा ही काम करना होगा। सबसे पहले एक रेखा को गुजारेंगे समांतर, तो समांतर को अगर गुजारेंगे तो किससे पास करेगा? हम लोग जानते हैं कि वो एफ टू से पास कर जाएगा। ठीक है, और जब हम लोग जानते हैं कि सी वन एफ वन पर अगर वस्तु को रखते हैं तो अनंत और सी टू के बीच, क्योंकि सी टू यहाँ है और सी टू के बाद वाला इधर जो क्षेत्र है वो अनंत कहलाता है। इधर क्या कहलाता है? अनंत। तो एक ऐसा ओ से गुजारना है लाइन कि वो अनंत पर इधर आके कटे, तब ना सी टू और अनंत के बीच बनेगा। तो हम इसको ऐसे गुजार रहे हैं लाइन, ए ओ से गया, ओ से गया, यहाँ कटा, सॉरी यहाँ कट गया, लग रहा है कि सी टू पे ही कटा। तो आपको थोड़ा सा और इधर बनाना है, इधर आके बनाना है कि इधर कटे। ठीक है, और जब यहाँ कट जाएगा तो ये वाला यहाँ पे कटा, मेरा यहाँ पे कटा, तो हम इसको बोल देंगे ए डैश बी डैश। ये क्या हो गया? प्रतिबिंब हो गया। यानी देखिए आपको जो है ना अपने तरीके से ऐसे जगह पे कटवाना है कि जो हम लोग टेबल लिखे हैं वो सही होना चाहिए, है ना। एक कोई ज़रूरी नहीं है कि इंच से दो सेंटीमीटर पाँच सेंटीमीटर नाप के बनाना है, कभी नहीं। ये अपने तरीके से होना चाहिए, रेखा बिल्कुल सीधा होना चाहिए, ये ना कि लंकवा मार दिया यहाँ से इसे खिंचवा दिए ज़बरदस्ती, वैसा नहीं। आपको बिल्कुल सीधा रेखा होना चाहिए। ये नहीं कि सर तो आप बोले थे ना कि यहाँ पे कटवाने के लिए तो हम मिला दिए वो ऐसे धनुष लियन टेढ़ करके, तो कभी नहीं, ठीक है। आप बिल्कुल ऐसा नहीं तो फिर आप पेंसिल से बना रहे हैं ना, तो सी टू देखिए कि सी टू पार कर गया तो इसको मिटा के और सी टू के एन कर दीजिए। अरे बहुत तरह का दिमाग होना चाहिए, है ना। अगर मान लिया कि यहाँ पे कट रहा है सीधा लाइन में और सी टू सी टू यहाँ हो जा रहा है, तो इसको मिटा के सी टू को इधर कर लीजिए, इन्हें उन्हें कर सकते हैं, है ना। कोई ज़रूरी थोड़ा ना है कि नाप के हम लोग बना रहे हैं, हम लोग आरेख को सीख रहे हैं कि ऐसा ऐसा सिचुएशन में ऐसा आरेख कटता है, यहाँ से रेखा निकलता है तो यहाँ से कटता है, तब इसको हम लोग प्रतिबिंब कहते हैं। तो जरा अब हम लोग देखते हैं कि प्रतिबिंब कहाँ बन रहा है, तो सी टू और अनंत के बीच में, है ना, या फिर बोल सकते हैं अनंत और सी टू के बीच में। तो यहाँ लिख दीजिएगा कि प्रतिबिंब, प्रतिबिंब सी टू तथा अनंत के बीच में बनेगा, ठीक है। अच्छा, अब कैसा बन रहा है, तो देखिए आपको ऐसा फिगर में बनाना है ना, क्योंकि फिगर जो है ना आपको अपने तरीके से बनाना है। ऐसा फिगर बनाइए कि थोड़ा सा वस्तु से बड़ा दिखाई दे, क्योंकि हम लोग याद भी किए हैं टेबल से, सारणी से, कि जब सी वन और एफ वन के बीच वस्तु रहता है ना, तो प्रतिबिंब सी टू और अनंत के बीच बनता है, तो हम लोग बना भी दिए, और वस्तु से बड़ा बनता है। तो देखिए ए बी इतना बड़ा था, ए डैश बी डैश प्रतिबिंब बन रहा है, थोड़ा सा बड़ा बन रहा है, तो यहाँ भी लिख दीजिएगा प्रतिबिंब बड़ा बनेगा, प्रतिबिंब बड़ा बनेगा, ठीक है। और प्रतिबिंब जब बड़ा बनेगा तो आप ये समझिए कि हम लोगों का प्रतिबिंब बड़ा बन रहा है का मतलब क्या, और वास्तविक होगा कि उल्टा होगा। तो देखिए लेंस के दूसरा साइड बन रहा है, लेंस के इधर वस्तु है, जिधर वस्तु है उसका जब दूसरा साइड बनता है प्रतिबिंब तो वास्तविक होता है। तो ये वास्तविक भी है और उल्टा भी है, तो दोनों चीजें हो रही है। तो इस तरीके से हम लोग ये चौथा केस था। चलिए आगे बढ़ते हैं, पांचवा केस। पांचवा केस कब हम लोग सीखे थे? पांचवा केस सीखे थे कि जब हम लोग वस्तु को F1 पर रखेंगे, कहाँ रखेंगे? F1 पर रखेंगे, तब हम लोगों को कैसा बनेगा। तो जब F1 पर रखेंगे तब कैसा बनेगा, तो अब लिखेगा जब वस्तु F1 पर हो, ठीक है। तो जब वस्तु F1 पर हो तो अभी छोड़ दीजिए कि F1 पर है कि F2 पर है कि चंद्रमा पर है कि सूरज पर है, अभी हम लोगों को काम इतना करना पड़ेगा। यहाँ पे थोड़ा सा बीचों बीच बनाइएगा, ये नहीं कि सर आप तो ऐसे बना रहे थे। हम देखिए बाबू आप लोग को सिखाने का काम कर रहे हैं, आप लोग को जो डायग्राम बनाना है बिल्कुल एक्यूरेट करना है। यहाँ पे बिल्कुल बीचों बीच प्रकाशिक केंद्र हो गया, अपने हिसाब से यहाँ सी टू ले लीजिएगा। और देखिए आपको हम इसीलिए ना पेंसिल से बोल रहे हैं, यहाँ सॉरी सी वन, यहाँ एफ वन आपको हम इसलिए ना बोल रहे हैं ताकि आपको इधर उधर भी फिगर में हो तो आप मिटा के इधर उधर कर सकते हैं। अब हम लोगों को वस्तु कहाँ रखना है, एफ वन पर, तो ये एफ वन है, इधर वस्तु रख दिए एफ वन पर, ठीक है। वस्तु का नाम हो गया ए बी, एक वस्तु हो गया। अब हम लोगों को कहाँ इसका प्रतिबिंब बनाना है, तो इसका प्रतिबिंब जो है अनंत पर बनाना है, अनंत पर ही ना बनाना है। तो अनंत पे बनाने के लिए काम कैसे करेंगे, देखिए सबसे पहले एक रेखा को गुजारेंगे समांतर। तो जब समांतर गुजारते हैं तो कहाँ से होकर गुजरता है, फोकस होकर गुजरा, फोकस होकर गुजर गया। अब आपको ऐसा ही एक रेखा गुजारना है ताकि इसको कटे नहीं, यानी कि इसके समानांतर चल जाए, यानी कि ऐसे, ठीक है। ये हम प्रकाशिक केंद्र से गुजारे हुए लाइन है। देखिए प्रकाशिक केंद्र से जब एगो रेखा गुजरता है तो सीधे पास कर जाता है, वो सीधे पास कर गया, ठीक है। अब जब जब उस सीधे पास कर गया तो आप ये देखिए कि जब समानांतर जो रेखा होती है कभी मिलती है एक दूसरे को, बहुत आगे तक बढ़ाएंगे, बहुत आगे तक बढ़ाएंगे, वो कभी नहीं मिलेगा, यानी कि वो अनंत तक चला जाएगा। इसीलिए उस, उसको हम लोग क्या मानते हैं, अनंत मानते हैं। समझ में आ रही बात? आखिर हम उसको अनंत क्यों बोल रहे हैं? क्योंकि दो गो रेखा जो है इधर अगर टकरता तब ना वहाँ प्रतिबिंब बनता, लेकिन ये लोग ऐसा माना जा रहा है कि सीधा चलते जाएगा चलते जाएगा अनंत तक चलते जाएगा तब वो नहीं टकरेगा। इसीलिए बोलते हैं कि इसका जो प्रतिबिंब है वो कहाँ पर बनता है, प्रतिबिंब अनंत पर बनेगा, अनंत पर बनेगा। हम क्यों बोल रहे हैं अनंत? इसीलिए क्योंकि ये दोनों रेखा जो है कभी कट नहीं रहा है, और देखिए जहाँ कटता है वही ना प्रतिबिंब बनता है। तो ये लोग दोनों को ऐसे ही यहाँ से गुजारना है ताकि समानांतर हो, पैरेलल हो, और वो लोग ऐसा माना जाता है कि कभी नहीं टकरेगा, इसीलिए उसको अनंत बोल दिया जाता है। तो प्रतिबिंब जो है अनंत पे बनेगा, और जब अनंत पे बनेगा तो आप सोचिए कि वो कैसा बनेगा। अनंत पे अगर जैसे मान लिया कि इधर अगर आते रहता आते रहता इधर यहाँ पे कटता तो और बड़ा बनता, अनंत पे है तो बहुत बड़ा बनेगा, है ना। देखिए बड़ा हम क्यों नाम दे रहे हैं, क्योंकि अगर यहाँ पे कटता तो यहाँ पे, यहाँ पे इतना बड़ा इमेज बनता, अगर यहाँ कटता तो इतना बड़ा इमेज बनता, ऐसे ही अनंत यहाँ पे कटता तो इतना बड़ा, लेकिन अनंत बोला जा रहा है तो अनंत का मतलब क्या कि बहुत दूर तक चला जाएगा, और बहुत दूर तक जाएगा तो इसका जो प्रतिबिंब बढ़ेगा बहुत बड़ा बनेगा, बहुत बड़ा। और आप देख पा रहे होंगे कि एक तरफ वस्तु है और दूसरे तरफ इसका प्रतिबिंब बनने वाला है, ठीक है। तो ये वास्तविक होगा क्योंकि जिधर वस्तु है इसके दूसरे तरफ प्रतिबिंब बन रहा है, तो ये एक तरफ यहाँ लिख देंगे वास्तविक और उल्टा, ठीक है। तो इस तरीके से इसमें हम लोग फिगर को देखें। अब चलिए एक लास्ट केस बचा हुआ है उत्तल लेंस में, वो छठा। अब छठा क्या है जरा उसको देख लेते हैं। छठा में है, छठा में कौन सा केस है कि जब वस्तु को हम लोग एफ वन और ओ के बीच रखेंगे, जब वस्तु एफ वन तथा ओ के बीच हो, ठीक है। अब एफ वन का मतलब क्या समझ ही रहे हैं कि एफ वन क्या है, ओ भी समझ रहे हैं, प्रकाशिक केंद्र होता है। तो सबसे पहले कुछ भी होगा ना आपको तो इतना काम करना ही होगा। एगो उत्तल लेंस, क्यों? क्योंकि उत्तल लेंस में ही ना अभी काम कर रहे हैं। यहाँ होता है ओ, यहाँ होता है, देखिए सीधा लाइन होना चाहिए बार बार मेरे से, क्योंकि देखिए आपको समझाना और दूसरे बार में यहाँ पे पेंसिल से और इंच लेके बैठना वो थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है बच्चों, क्योंकि आप देख ही पा रहे होंगे कि यहाँ पे शूट करना भी पड़ता है एक हाथ से फ़ोन और दूसरे तरफ में सब चीज़ मटेरियल्स, थोड़ा सा यहाँ पे प्रॉब्लम है। और आपके सामने तो एक फ़ोन स्टार्ट करके रख देना है और सब चीज़ व्यवस्था रहना चाहिए, तो आपके साथ उतना प्रॉब्लम होना नहीं चाहिए। तो चलिए, हाँ समझ रहे थे हम लोग कि एक उत्तल लेंस है और इतना तो हम लोग को काम करना ही करना है। वस्तु को कहाँ रखना है, एफ वन तथा ओ के बीच। ओ का मतलब जानते ही हैं प्रकाशिक केंद्र होता है, इसके बीच में रखना है, तो आप कहीं भी रखें। जैसा कि हम अभी बताएं कि कोई ज़रूरी नहीं है कि बीचों बीच, आप यहाँ पे भी वस्तु को रख सकते हैं, बशर्ते इसके बीच में होना चाहिए। और हम लोग जानते हैं कि इसके समांतर जब किरणों को गुजारते हैं तो कहाँ से गुजरता है, जब समानांतर होती है तो वो एफ, एफ टू से यानी कि फोकस से होकर गुजर जाता है। बिल्कुल यहाँ से बिल्कुल तिरछा मारेंगे, गुजर गया। यही वाला लाइन, ये वाला जब रेखा इससे निकला समानांतर तो यहाँ से लेंस से टकरने के बाद एफ टू से होकर निकल गया, और निकलता भी है, सब फिगर में ऐसा बना है। अच्छा, चूंकि इसका आपको प्रतिबिंब कहाँ बनाना है पता है, इसका प्रतिबिंब बनाना है आपको, आ, बोल सकते हैं कि अनंत और सी वन के बीच, या फिर बोल सकते हैं जिधर वस्तु रहता है उधर, यही ना। तो आप ऐसा माने कि ये वाला जो लाइन कटा, अच्छा ठीक है, एक और ओ से गुजारिए तो एक और से ओ से गुजरेगा तो ऐसे आएगा, यानी जब ओ से लाइन गुजरेगा तो ऐसे आ जाएगा लाइन, यानी ओ से जब पास करता है वो तो ऑटोमेटिक निकल जाता है। आप देखिए कि अगर इसको आगे बढ़ाएंगे, इसको आगे बढ़ाएंगे तो कभी इधर नहीं कटेगा, क्योंकि देखिए इधर जब बढ़ेगा तो कभी कटेगा, कभी लाइन नहीं कटेगा, क्योंकि कब कटता, जब ये दोनों और नज़दीक आते रहता तब कटने का संभावना था। लेकिन यहाँ पे ऐसा फिगर बन जाता है इसमें, जब वस्तु को एफ वन और ओ के बीच रखिएगा तो ऐसा इसमें फिगर बन जाता है कि कभी कटबे नहीं करेगा। इसीलिए इसको कटने के लिए क्या किया जाता है, इस एफ टू को पीछे की ओर मिलाया जाता है। देखिए dot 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 line से, ये डॉट डॉट लाइन से इस एफ टू को पीछे भंगे मिलाया जाता है, पीछे साइड, और ई वाला जो है आगे नहीं कटेगा, इसीलिए इसको पीछे की ओर मिलाया जाता है। तो देखिए अगर ऐसा पीछे की ओर मिलाएंगे तो यहाँ कट जाता है। तो जब यहाँ कट जाता है तो इसी को बोल देते हैं ए डैश बी डैश। तो हम लोगों का थोड़ा सा गिजबिज हो गया, मतलब इसी पर आ गया, कट गया। तो आपको अपने अनुसार इसको कटवाना है पीछे। अब लॉजिक समझिए कि आखिर हम पीछे इसको क्यों कटवाएं, क्योंकि आगे ऐसा फिगर बन गया कि आगे कटने का संभावना नहीं था। ई चल जा रहा था इधर और ई चल जा रहा था इधर, ठीक है। ऐसा आप स्केल पेंसिल से बनाइएगा कि ये दोनों थोड़ा सा ऐसे बढ़ता हुआ नजर आए, और इसीलिए हम लोग इस एफ टू को पीछे की ओर मिलाए हैं और इस वाले को पीछे की ओर मिलाए हैं, तब जाके यहाँ कटा। इसीलिए इसको बोला जाता है आभासी। आभासी का मतलब होता है काल्पनिक, मतलब काल्पनिक का मतलब होता है कल्पना करना, सोचना कि शायद पीछे मिल रहा होगा, ठीक है। तो हम लोगों को क्या बात पता चला कि इसमें जो प्रतिबिंब बनता है, एक तो पक्की बात है कि ए बी मेरा छोटा वस्तु था, लेकिन ये प्रतिबिंब क्या बन रहा है, बड़ा बन रहा है। तो यहाँ पे एक पॉइंट लिखिएगा कि प्रतिबिंब बड़ा बनेगा, प्रतिबिंब बड़ा बनेगा। और दूसरा कि प्रतिबिंब कहाँ बनेगा, तो आप कभी नहीं ये बोल दिएगा कि सी वन और एफ वन के बीच बनेगा, ठीक है। आप कभी नहीं ऐसा बोलिएगा, आप सिर्फ ये बोलिएगा कि जिधर वस्तु रहता है उधर ही बनेगा। क्योंकि मान लिया जाए कि किसी किसी का यहाँ कटेगा तो यहाँ मिलाएगा, किसी किसी का यहाँ पे, मतलब कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है कि इसी के बीच में आपको बनाना है, समझ रहे ना बात। उसमें क्या था कि इतना इतना के बीच बनेगा तो आपको डायग्राम से वहीं कटवाना है, समझ रहे ना। लेकिन यहाँ पे क्या है कि आपको कोई कंफर्म नहीं है, इसीलिए आप यहाँ पे लिख देंगे कि जिधर वस्तु हो उधर प्रतिबिंब बनेगा, प्रतिबिंब बनेगा, ये लिख देना है। और आप ये नहीं लिखे कि सी वन और एफ वन के बीच बनेगा, चाहे एफ वन पे बनेगा, चाहे अनंत और सी वन के बीच बनेगा, ऐसा कोई कंफर्म नहीं है। इसीलिए हम लोग ये बोल दिए हैं कि इसकी जिधर वस्तु रहेगा बस उधर ही बनेगा। अच्छा, अब आप एक बात बताइए कि वास्तविक होगा कि आभासी होगा? तो यहाँ पे आभासी होगा। क्यों? क्योंकि जिधर वस्तु रह रहा है उधर ही प्रतिबिंब भी बन रहा है। तो यहाँ पे लिख देंगे आभासी, या फिर इसी को बोलते हैं काल्पनिक। और जहाँ पे आभासी और काल्पनिक हुआ वहाँ पे उसके साथ सीधा लगाना रहता है। तो यहाँ पे जो फिगर बनेगा वो काल्पनिक और सीधा बनेगा। तो इस तरीके से आज हम लोग डिस्कस किए उत्तल लेंस से जो हम लोगों को आरेख खींचना था वो आरेख को टोटली डिस्कस किए। तो आज के क्लास को यहीं तक एंड करते हैं। आपसे बहुत उम्मीद है कि आप इन फिगर को, इन डायग्राम को अच्छे से नोटबुक में नोट करना है पेंसिल की सहायता से। अगर आपके पास अलग-अलग तरह का कलर का पेंसिल होगा तो आप अलग-अलग, जैसे किरण को दिखा दीजिएगा, इसको रेड से, इसको ब्लैक से, तो अलग-अलग ताकि फिगर सुंदर दिखना चाहिए। आपका नोटबुक में ये सब बहुत मायने रखता है और आपके एग्जाम में भी आएंगे अगर आरेख खींचने के लिए तो आप चीज़ों को अच्छे से खींचेंगे, तो आपके पास अगर नोट्स अच्छा रहेंगे तभी ना। तो चलिए इन्हीं सब बातों के साथ आज के क्लास को एंड करते हैं। धन्यवाद, फिर मिलते हैं अगले क्लास में।